हेलो, मैं जेपी दुबे आप लोगों को ITI icon चैनल में स्वागत करता हूं। आज मैं आप लोगों को महत्वाकांक्षी अग्निपथ योजना के जरिए तीनों सेनाओं के लिए जो अग्निवीरों का सिलेक्शन होगा, ये महत्वाकांक्षी अग्निपथ योजना के जरिए तीनों सेनाओं के लिए चुने गए अग्निवीरों को अर्धसैनिक बलों यानी केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल सीएपीएफ और असम राइफल्स की भर्ती प्रथ में प्राथमिकता दी जाएगी। केंद्रीय गृह मंत्रालय द्वारा लिए गए इस फैसले की घोषणा बुधवार को खुद गृह मंत्री अमित शाह ने ट्वीट के जरिए की है। गृह मंत्रालय ने सीएपीएफ और असम राइफल्स की भर्ती में इस योजना के तहत चार साल पूरे कर चुके अग्निवीरों को प्राथमिकता देने का फैसला किया है। उन्होंने एक अन्य ट्वीट में कहा, प्रधानमंत्री मोदी के मार्गदर्शन में गृह मंत्रालय द्वारा लिए गए इस निर्णय से अग्निपथ योजना से प्रशिक्षित युवा देश की सेवा और सुरक्षा में योगदान दे सकेंगे। अग्निपथ योजना के तहत साढ़े सत्रह से इक्कीस वर्ष के युवाओं को सेना के तीनों अंगों यानी थल सेना, वायु सेना और नौसेना में चार साल के लिए भर्ती किया जाएगा, जो अग्निवीर कहलाएंगे। चार वर्ष बाद इनमें से 25% को आगे की सेवा के लिए रखा जाए। अग्निपथ से एनसीसी कैडेट को मिलेगा बेहतर मौका। एनसीसी के महानिदेशक लेफ्टिनेंट जनरल गुरबीरबल सिंह ने बुधवार को नागपुर में कहा कि अग्निपथ योजना से नेशनल कैडेट कोर एनसीसी के कैडेट को बेहतर मौका मिलेंगे। पहले साल किस सेना में कितने अग्निवीर होंगे? अगले साल छः महीने में थल सेना पच्चीस हज़ार अग्निवीरों की भर्ती करेगी। उसके बाद शेष पंद्रह हज़ार अग्निवीरों को भर्ती करने की प्रक्रिया शुरू होगी। नौसेना पहले साल तीन हज़ार अग्निवीरों को लेगी। वायुसेना भी पहले साल इस योजना के तहत साढ़े तीन हज़ार अग्निवीरों की बहाली करेगी। ये वीडियो यहीं समाप्त कर रहे हैं। तो ये वीडियो अगर अच्छी लगी तो मेरे चैनल ITI icon को सब्सक्राइब करें, ताकि आप मेरे द्वारा जो वैकेंसी के वीडियो और अन्य पढ़ाई लिखाई की वीडियो बनाता हूँ उसे आप देख पाएंगे। धन्यवाद।